अभी तक तो हमें यही लग रहा था कि अभिशेक मलहान जो कि शो में तना बढ़िया पर्फॉर्मेंस दे रहे हैं वो पूजा भट की हिट लिस्ट में सबसे नंबर बन पर हैं लेकिन दोस्तों जैसा कि हम सबको पता है कि अलविश के आने से मुर्दो में भी जान आ गई है ऐसा ही कुछ हमें पूजा जी के साथ भी देखने को मिला है अब जैसे कि हम सबको पता है कि अलविश यादव is the next big thing inside Big Boss OTT season 2 अभिशेक मलहान is doing good अभिशेक मलहान's friend यानि कि अलविश is finding his way towards the number one chair यानि कि कौन जीतेगा Big Boss अब ऐसे में आप लोगों को बता दो जब अलविश तर पूछा जाता है कि आप को कौन strong लगता है वो कहते हैं पूजा जी अभिशेक और मनीशा ना बेबी का आती है ना कोई और आता है और यहाँ पर दीरे करके आग बढ़ती जाती है लेकिन घैर फिरहार यहाँ पर एक टास्क आ गया है घर के अंदर और यह लेटेस प्रोमो में निज़र आता है जहां पर निशान्त Big Boss पंदरा के एक्स कंटेंडर और OTT के एक्स कंटेंडर आते हैं और आकर अपना निशाना साधते हैं यहाँ पर वो जूस लेकर आए हैं जिसमें कड़वा से लेकर यह वो फलाना डिमकाना फेक यह सारी चीज़े हैं और ऐसे मैं आपको बतातू जब पूजा भट को बलाया जाता है तो वो डायरेक्ट अभी अभी शेक का नाम ना लेकर अम सप्राइज बाय दिस जेश्चर अपूजा जी यहाँ पर वो एलविश को टार्गेट करती हैं देखना इंटरसिंग रहेगा आज के जो एपिसोड में आएगा वैसे एलविश के अगर बात करें दोस्तों तो ये वीक प्रेंमेंट तो कराई रहा है साथी साथ मुद्दे भी उठा रहा है हाँ हालाकि अगर बात की जाए तो यहाँ पर विचारे अलविश और अभी शेक की दोस्ती को तोड़ने की भरपूर कोशिश है चल रही है क्योंकि यहाँ पर अभी शेक ने जिस तरीके से अगर अभी अभी शेक के बीच में रिफ्ट पैदा हो सकती है जिसका फायदा अपकरस उठाने के लिए जिया है फलक है देवी का है पूजा जी है तो देखना यह होगा कि अलविश वर्सेस अभी शेक होगा या नहीं होगा वैसे मैं लिटरली चाहता हूँ गंदा वाला ना हो एक्द करेंगे दोस्तों ऐसा नहीं कि एक एकदम से वेकार ही जा रहा है एक एकदम से वेकार ऐसा नहीं होना चाहिए और पूजा भट के इस नए टार्गेट को लेकर आपको क्या है कहना कॉमेंट करके ज़रू बताईएगा असारी यह चटपटी अपडेट्स के लिए राहुल कोज है ना और फर्दर मसाले के लिए रहुल भुज कॉमेडी कमेंट सेक्शन में लिंक पिंग कर दिया है बाबाए